आज हम बनाएँगे तिल गुड़ रोल, जो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएँगे, ना ही हम कोई चाशनी बनाएँगे इसके लिए। और दो तीन इंग्रेडिएंट से ही बहुत ही बढ़िया ये हमारे रोल्स तैयार होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
तो इसके लिए हम ले लेंगे तिल और मूंगफली। तो ये मैंने तिल लिए हैं एक कटोरी, वेट से नापोगे तो ये होंगे 200 ग्राम और 100 ग्राम हमने ले ली है मूंगफली। पहले हम मूंगफली को भून लेंगे। मूंगफली और जो तिल है ना फ्रेंड्स, इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त लगता है और जब दोनों मिला के बनाओगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। तो ये देखिए मूंगफली हमारी भुन चुकी हैं और इनको अब हम निकाल लेंगे। इसी में अब हम तिलों को भून लेंगे। तो तिल तो बहुत जल्दी ही भुन जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते और ज़्यादा आपको भूनना भी नहीं है, नहीं तो फिर वो कड़वे लगते हैं। तो ये बस दो से तीन मिनट में ही भुनकर तैयार हो जाएँगे। देख सकते हो कैसे फुदक रहे हैं ये। तो ये भी हमारे भुन चुके हैं और अब हम इनको ठंडा होने देंगे। अब हम ये मूंगफली ले लेंगे और इनका हमें छिलका है वो हटाना है। बहुत ही जल्दी हट जाता है। इस तरह से हाथों से मसलोगे ना तो ये इजीली हट जाते हैं छिलके। तो इनका मैं छिलका हटा लेती हूँ पहले। तो ये देखिए मैंने इसका छिलका है वो हटा लिया है और अब हम ले लेंगे एक मिक्सिंग जार और उसमें हमें इसको दरदरा पीस लेना है। बारीक नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है। ये देखिए आपको दिखा देती हूँ। रुक रुक के अगर आप मिक्सी चलाओगे ना तो दरदरा ही पिस जाएगा। अब हम ये तिल हैं ये भी ठंडे हो चुके हैं तो इनको भी हम इसी तरह से पीस कर ले आएँगे। तो देख सकते हो मैंने दोनों चीज़ें हैं वो पीस ली हैं। और अब हम ले लेंगे गुड़। तो ये मैंने तीन बॉल्स ही हैं जो गुड़ की ली हैं। वेट से नापोगे तो लगभग ये 400 ग्राम गुड़ होगा, क्योंकि हम पूरा वेट अगर मूंगफली और जो है तिल है उनका देखेंगे तो ये 300 ग्राम लगभग हो रहा है। तो 100 ग्राम हमें ज़्यादा लेना है गुड़। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा ये इसको बारीक बारीक कट कट कर लिया है। आप चाहो तो ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हो। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून घी और अब हम घी में डाल देंगे ये गुड़। पानी वानी बिल्कुल नहीं डालना है, बस इस घी के साथ ही हमें ये गुड़ मेल्ट कर लेना है। चाशनी भी नहीं लेनी है, बस खाली मेल्ट करना है इसको। तो इसको चलाते रहेंगे, फ्लेम हाई कर देंगे। तो ये देखिए ये धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेल्ट हो चुका है। कुछ सेकंड के लिए मैं थोड़ा सा और इसको चला लेती हूँ। और अब हम इसकी फ्लेम है वो स्लो कर देंगे और इसमें हम ये जो मूंगफली और जो तिल था ना, उनको डाल देंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ कप मिल्क पाउडर। अगर है ना तो ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है इसका। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे, लेकिन हमने फ्लेम है वो स्लो कर देनी है और स्लो फ्लेम पर हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है और अब मैं इसको थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी। ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस इतना ठंडा हो जाए कि हमारा जो हाथ है वो जले नहीं। तो इसको थोड़ा सा अलट पलट लेंगे और थोड़ा सा इसमें साइन भी आ जाएगी। तो ये देख सकते हो, ये थोड़ा ठंडा हो चुका है और एक साथ उठ के भी आ रहा है ये। तो इससे हमारे बहुत ही बढ़िया रोल बन के तैयार होंगे। अब हम ले लेंगे एक पॉलीथिन कवर और इस पर मैंने डाल दिया है घी, जिससे कि चिपके नहीं। नॉर्मल पॉलीथिन कवर है जो घर में सब्जी वगैरह का या फिर हमको सामान लेके आते हैं ना, उसकी जो पॉलीथिन होती है उसको आप बड़ा कर लीजिए सीजर से कट करके और उस पर आप इसको मसल सकते हो। अगर ये नहीं है, ये तो वैसे सबके घर में मिल जाता है, अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप बटर पेपर पर भी कर सकते हो। तो मैं इसको कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से मसल लूँगी और ये थोड़ा सा ठंडा भी हो जाएगा इस तरह से और क्रैक्स भी नहीं आएंगे, हम मसल लेंगे इसको अच्छे से तो। और फिर हमें इसका रोल बनाना है। तो ये देखिए मैंने मसल लिया है और अब मैं इसका रोल बना लूँगी इस तरह से। थोड़ा गर्म है तो सावधानी से कीजिएगा फ्रेंड्स। और अब मैं इसको थोड़ा सा इसको इस तरह से इसमें लपेट कर छोड़ दूंगी। छोड़ना कब तक है, जब तक कि ये ठंडा ना हो। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो मैं इसको एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देती हूँ। तो ये देखिए एक से डेढ़ घंटा हो चुका है और ये हमारे रोल्स कटने के लिए तैयार हो गए हैं, ठंडा भी हो चुका है। अब आप चाहो तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हो। तो मेरे पास यहाँ ये चांदी का बर्क पड़ा हुआ था तो मैंने ये लगा दिया है। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। अगर ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है तो लगा सकते हो, नहीं तो ऐसे ही अगर आप कट करके खाओगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी लगते हैं ये।
क्योंकि गुड़, तिल, मूंगफली इनका कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त है। और सर्दी का मौसम है, ठंडी ठंडी में इस तरह से रोल्स बना के रख लीजिएगा और आराम से खाइएगा। लॉन्ग टाइम चलते हैं। आप डेढ़ से दो महीने तक इनको स्टोर भी कर सकते हो। जब भी मीठा खाने का मन हो तो आप निकाल कर खा सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हुई है। आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।